Tour of duty Indian army से तीन साल बाद रिटायर होने के बाद नौकरी की गारंटी। जी हाँ दोस्तों, भारत सरकार ने ये बहुत ही अच्छी खबर लेकर आई है कि जो बंदे TOur_of_Duty के लिए ज्वाइन करेंगे और तीन साल बाद रिटायर होंगे उनके लिए गारंटी से भारत सरकार नौकरी देने जा रही है। और दोस्तों उनकी जो सैलरी होगी वो अस्सी हज़ार से भी अधिक होगी। तो दोस्तों मेरा नाम है शिवा और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel ShivaOnlineClasses। दोस्तों मैं अपने चैनल पर दो वीडियो पार्ट वन और पार्ट टू पहले ही अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने आपके लिए ये बताया है कि आपके लिए TOur_of_Duty ज्वाइन करने के लिए क्या करना होगा, उनकी एलिजिबिलिटी क्या होगी, हाइट्स क्या होगी, वेट क्या होगा, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी और आपको आवेदन कैसे करना है। मैं सब कुछ आपके लिए बता चुका हूं पार्ट टू में और पार्ट वन में। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो जाकर देख लें। तो दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर हम तीन साल बाद रिटायर होने के बाद में हमारा फ्यूचर क्या होगा, तो उन सभी सवालों के जवाब लेकर मैं आ गया हूं। तो दोस्तों भारत सरकार देने जा रही है आपके लिए TOur_of_Duty से रिटायर होने के बाद में गारंटी से नौकरी। तो सेना बुला रही है आपके लिए, आप जाइए TOur_of_Duty ज्वाइन कीजिए और तीन साल तक अपनी देशभक्ति दिखाइए। उसके बाद में लौट के आने के बाद में भारत सरकार देगी आपके लिए गारंटी से नौकरी। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं TOur_of_Duty पूरी करके आने वाले युवाओं को नौकरी देंगे आनंद महिंद्रा। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए यहाँ से मैं पढ़ के सुना देना चाहता हूँ। ये आज सत्रह मई सत्रह मई की जो दैनिक जागरण अखबार है, आप चाहें तो वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। सत्रह मई की जो दैनिक जागरण का अखबार है उसमें आप जाकर चेक कर सकते हैं। तो मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ कि सेना, सेना में युवाओं को तीन साल को तीन साल की सेवा के लिए TOur_of_Duty प्रस्ताव को भारतीय उद्योगपति आनंद महिंद्रा ने हाथों हाथ लिया है और इसकी जिम्मेदार इसकी जमकर तारीफ की। उन्होंने यहाँ यह तक कहा कि TOur_of_Duty से जो युवा लौट कर आएंगे उनको उनका ग्रुप नौकरी देने में प्रसन्नता का अनुभव करेगा। तो यहाँ पर जो महिंद्रा है, आनंद महिंद्रा ग्रुप है, तो उन्होंने बोला है कि TOur_of_Duty से जो भी तीन साल के बाद में रिटायर होके आएंगे उनकी उनका जो ग्रुप है उन युवाओं के लिए नौकरी देगा। तो आपकी यहाँ पर वो संशय खत्म हो गया कि हम तीन साल बाद रिटायर होने के बाद में क्या करेंगे, तो आपको तीन साल के बाद में भी नौकरी मिलेगी। बता दें कि सेना ने इस तरह का एक प्रस्ताव तैयार किया है कि आम युवाओं को सेना में तीन साल की सेवा का मौका दिया जाए। और दोस्तों ये जो तीन साल की सेवा है इसमें बहुत सारे कमेंट्स मेरे पास में ये भी आ रहे थे कि सर इन तीन साल में हमें छुट्टी मिलेगी, भत्ते मिलेंगे और सैलरी मिलेगी। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो रेगुलर आर्मी के लिए मिलता है सुविधाएं सब कुछ आपको मिलेगी, यहाँ तक आपको कैंटीन की फैसिलिटी भी मिलेगी। ठीक है, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आगे देखते हैं, देश के वरिष्ठ उद्योगपति ने कहा कि मुझे हाल ही में पता चला है कि भारतीय सेना TOur_of_Duty संबंधी अनूठे प्रस्ताव पर विचार कर रही है। इसके तहत युवाओं फिट नागरिकों को स्वैच्छिक आधार पर सेना के साथ बतौर जवान या अफसर के तौर पर जुड़कर ऑपरेशनल एक्सपीरियंस लेने का मौका मिलेगा। सेना को ईमेल भेजकर महिंद्रा ने कहा कि अगर ऐसा किया जाता है तो सेना में 3 साल तक TOUR_of_DUTY करके आने वाले युवाओं को उनका ग्रुप जॉब में तहरीर देगा। महिंद्रा ने आगे लिखा है कि मुझे पूरा यकीन है कि मिलिट्री ट्रेनिंग के बाद जब युवा कार्यस्थल पर आएंगे तो बहुत अच्छा फायदेमंद होगा। तो दोस्तों आपके लिए मैं लेकर आ गया हूं इस समय उसी अखबार पे जिसका मैंने नाम लिया था अभी। तो जैसे कि आप सभी कमेंट करते हैं कि बाद में ये कौन से अखबार की कटिंग है, हमारे लिए स्क्रीनशॉट भेजिए, तो आपका सबका डाउट दूर करने के लिए मैं आपको उसी अखबार के कटिंग पे लेकर आ गया हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा अखबार है, इसको मैं जूम कर लेता हूँ। जहाँ पर लिखा हुआ है ये TOUR_of_DUTY पूरी करके आने वालों को नौकरी देंगे महिंद्रा। तो इसको मैं जूम करके आपके लिए अच्छी तरह से समझाने वाला हूँ, जाइएगा नहीं कहीं पे। हाँ, तो यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं दोस्तों, इसी अखबार की वो कटिंग थी। उसके बाद में यहाँ से मैं आपके लिए और बता देना चाहता हूँ कि अगर यह प्रस्ताव मंजूर हो जाता है TOUR_of_DUTY का, तो उन्होंने कहा है आनंद महिंद्रा ने कि अगर ये प्रस्ताव मंजूर हो जाता है, वरिष्ठ उद्योग, यहाँ से पढ़ते हैं हम लोग, वरिष्ठ उद्योगपति ने कहा कि मुझे हाल ही में पता चला है कि भारतीय सेना TOUR_of_DUTY संबंधी अनूठे प्रस्ताव पर विचार कर रही है। इसके तहत युवाओं को फिट नागरिकों और स्वैच्छिक आधार पर सेना के साथ बतौर जवान या अफसर के तौर पर जुड़कर ऑपरेशनल एक्सपीरियंस का मौका मिलेगा। तो उन्होंने एक ईमेल भी भेजा है सेना के लिए। मैं आपके लिए इस पेज पर लाने का मकसद ये था कि जो आनंद महिंद्रा हैं उन्होंने एक सेना के लिए ईमेल भेजा है आर्मी के लिए, और उन्होंने इस ईमेल में कहा है, तो पढ़ते हैं क्या कहा है दोस्तों, आपको बता देना चाहता हूँ मैं। सेना को ईमेल भेजकर महिंद्रा ने कहा कि अगर ऐसा किया जाता है तो तीन साल सेना तो सेना में 3 साल तक TOUR_of_DUTY करके आने वाले युवाओं को उनका ग्रुप जॉब में तहरीर देगा। महिंद्रा ने आगे लिखा कि मुझे पूरा यकीन है कि मिलिट्री ट्रेनिंग के बाद जब युवा कार्यस्थल पर आएंगे तो यह बहुत फायदेमंद होगा। यहाँ पर देख लेते हैं क्या है सेना का प्रस्ताव। मैं आपको बता भी चुका हूँ, लेकिन आपको फिर से बता देना चाहता हूँ मेरे उन व्यूअर्स के लिए जिन्होंने अभी तक मेरी वो दोनों वीडियो जाकर नहीं देखी हैं, तो मैं उनके लिए भी दोस्तों बता देना चाहता हूँ कि दरअसल सेना आम युवाओं के लिए 3 साल को TOUR_of_DUTY के प्रस्ताव पर विचार कर रही है। तो इसमें होगा क्या कि जो आम नागरिक हैं भारत के, उनके लिए भी सेना ज्वाइन करने का मौका मिलेगा 3 साल के लिए। अगर यह प्रस्ताव मंजूर हो जाता है तो यह देश के इतिहास का एक बड़ा क्रांतिकारी कदम होगा। प्रस्ताव के मुताबिक शुरुआत में ट्रायल के आधार पर 100 अफसर और 1000 जवानों को सेना में 3 साल तक के लिए कार्य, कार्यकाल के लिए रखने की योजना, योजना है। तो अगर ये प्रस्ताव दोस्तों पास कर देता है, प्रस्ताव तो पास होगा ही, क्योंकि हमारे जो जनरल सीडीएस बिपिन रावत साहब हैं उन्होंने मोदी सरकार को भेजा है और उन्होंने ये मतलब प्रॉमिस भी किया है कि ये जो प्रस्ताव है उसको वो पास करा कर रहेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों सौ अफसर और एक हज़ार जवानों की भर्ती होने वाली है, जिनके लिए जिनका कार्यकाल होगा तीन साल। वर्तमान में शॉर्ट सर्विस कमीशन के जरिए सेना में होने वाले कम से कम सेना में शामिल होने वाले कम से कम दस वर्ष की नौकरी करनी होती है। वर्तमान में क्या है दोस्तों कि जो भी सेना में शामिल होते हैं उनके लिए कम से कम दस वर्ष की नौकरी करनी पड़ती है। पहले ये दोस्तों पाँच साल थी, जिसको बढ़ा के दस साल कर दिया गया है। तो मैं यहाँ पर एक पॉइंट आपको और भी बता देना चाहता हूँ कि ऐसा भी नहीं है कि तीन साल बाद आप रिटायर ही हो जाएंगे। हो सकता है जैसे शॉर्ट सर्विस कमीशन में पाँच साल से दस साल कर दिया, ऐसे ही आपकी भी तीन साल की नौकरी बाद में जाके दस साल कर दी जाए। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, सेना में अधिकारियों की कमी। सेना के शीर्ष अधिकारी शॉर्ट सर्विस कमीशन के प्रावधानों की समीक्षा कर रहे हैं ताकि युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा आकर्षित किया जा सके। दरअसल भारतीय सेना में अधिकारियों की काफ़ी कमी हो रही है, इसलिए कमीशन में बदलाव का काम जल्द से जल्द पूरा करने का इरादा है। शॉर्ट सर्विस कमीशन की शुरुआत न्यूनतम पाँच वर्षों की सेवा के साथ हुई थी, लेकिन इसे ज़्यादा आकर्षक बनाने के लिए बढ़ाकर दस वर्ष कर दिया गया। तो दोस्तों आपके लिए मैंने पूरे सबूत के साथ में बता दिया है कि आप जब तीन साल के बाद में रिटायर होके आएंगे तो आपके लिए महिंद्रा ग्रुप है वो नौकरी देने के लिए गारंटी दे चुका है। तो यहाँ पर दोस्तों आगे चलते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम लेकर आते हैं अपने चैनल पर इसी तरह की न्यूज़ सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।